हम डिजाइन तो बना लेते हैं लेकिन उसमें realistic content नहीं लगा पाते हैं हमें lorem isam use करना पड़ता है या पिर realistic logo चाहिए कुछ testimonials चाहिए प्रोडक्ट की images चाहिए profile pictures चाहिए, real content चाहिए हमें तो वह कहां से मिलेगा हमारे डिजाइन्स के लिए लॉरेन इसम यूज करना छोड़ दीजिए क्योंकि मैं आपको एक प्लगिन के बारे में बताने वाला हूं उसको यूज करके भी दिखाने वाला हूं और उससे हम लोग सीखेंगे कि हमारी यह प्लगिन इंस्टॉल कर लेंगे मैंने यहां इंस्टॉल किया है प्लगिन का ने इसका link मिल जाएगा आपने खुद भी practice करना चाहते हैं तो आप practice कर सकते हैं अलग-अलग तरह के content का आपको मिल रहा है यहां पर option ओके तो हम लोग सबसे पहले चलेंगे कि अगर हमारे पास ऐसा कुछ हो जिसमे profile picture हो profile का name भी डालना है company name डालना है amount डालना है और यहां पर यहां पर जाएंगा यहां पर दिखिए इसके अंदर आपको कुछ options दिखाई देते तो यहां पर आपको कुछ options दिखाई दे रहे हैं home का है text और सब्सक्रणा डालना है तो company name को हम लोग इस तरह से select कर लेंगे हम लोग यहाँ text में जाएंगे और यहाँ लिखने वाले हैं company और यहां लिखते ही हमें यहाँ पर काफी सारे companies के नेम अलग अलग तरीके से काफी सारे लोगों ने अपने अलग अलग list बनाके यहाँ पर रखी दिए पॉमूनिटी वनीवी है इस प्लगिन के अंदर पूरी तो हम लोग सबसे पहले यहीं पे सलेक्ट कर लेते हैं कि कंपनी यासी क्लिक किया यह देखिए कंपनी के नेम आ गए यहां पर बहुत अच्छे से और अब हम लोग अमाउंट यहां डालते हैं जैसे कि अमाउंट का य चलते हैं यहां फेर इमेज़ें को इस तरह से आपने देखना ने किया यहां पर फ्रिव्यू दिखाई दे रहे हैं राइफ को यहां पर प्रिव्यू दिखाई दे रहे तो अलग अलग currencies point में अगर आपने दिखाना है इतने रुपे इतने पैसा में तो भी आपका काम हो जाएगा तो आपको यह भी मिल गया है यहां पर नेक्स जलते हैं यहां पर profile pictures लगानी है तो मैंने यहां से तो जैसे मैं click करूँगा यहां पर apply हो रहे हैं इसके लावा अगर आप यहां देखें यह वाला kids profile बना रहे हैं तो बच्चों की भी आपको अलग से मिल जाएगी यूजर प्रोफाइल अवतार हैं यह देखें अलग अलग तरह के अवतार और वो सब mix-up मिल रहे हैं आपको राइट अब आपने यहां पर value डालनी है तो इसके अंदर मैंने इनको select कर लिया numbers डालने हैं आपके यहां से यह numbers select कर लिए अब मैं यहां से टेक्स्ट में जाऊंगा और numbers select करूंगा number जैसे number किया यहां आपको अलग तरह के numbers मिल रहे हैं hundreds डिजिट के अंदर और आपको यह देखें चोटी डिजिट में भी मिलेंगे वन से लेके 5 तक का भी मिलेगा यह देखें चोटी डिजिट यह भी मिल रहे हैं ओके तो यह हमा पर जाएंगे electronics तो आपको electronics से related ही products मिल जाएंगे यह देखिए electronics यह देखिए बूम कितना अच्छा रहा है आपका यह experience कितना अच्छा रहेगा पास्ट आप काम कर पा रहे हैं फिर से हम लोग ब्रैंड्स के अंदर ओके तो यहां पर हमने यह सेलेक्ट किया तो यहां पर म रिखा तो मुझे काफी सारे ब्रैंड मिलेंगे fashion ब्रैंड shopping clothing और credit card के ब्रैंड्स यहां पर अलग अलग तरह है कि मिल रहे है chemical ब्रैंड भी है तो हमने यहां पर हमने देख रहा है mobile phone ब्रैंड यह electronics ब्रैंड यह देखिए electronic ब्रैंड तो मैंने यहां पर लिख दिया और यह देखिए अलग-अलग electronic के brands आ गए है very nice maybe आपको ऐसे match न मिले कि यहां पर apple लिखा है और यहां पर apple का product नहीं है हलां कि यह just realistic data है और बाद में तो यह replace हो नहीं होता है तो product name भी हम लोग यहां पर डाल सकते हैं हलां कि अभी यहां पर जो images के साथ का same product का अपने आप यह न लिखा है तो यहां इसके according काफे सारे brands आ जाएंगे तो product name है वो मैं यहां पर click करूँगा तो यह देखिए product के names आ गये हैं यहां पर यह भी आ गये है और फिर currency डालनी है हमने यहां पर currency वाला हम लोग option select करेंगे और यहां से currency भी डाल देंगे again हम लोग जाएंगे amount में औ और अगर हमने dollars में डालना है तो हम लोग dollar वाला इस बार select कर लेंगे तो यह हम लोग dollar select कर लेते हैं ओके तो यह भी हमारा realistic screen बन गई है देखिए कितना अच्छे से बन रही है फिर हमें चाहिए testimonials तो हम लोग यहां से testimonials को select करेंगे text में जाएंगे testimonials लिक के तद किया यह testimonial आ गए जैसी क्लिक किया यह testimonials हमारे इधर screen में आ गए और अपने आप देखिए छोटे बड़े थे यह adjust हो गया क्योंकि यहां पर मैंने auto layout को perfectly use किया गया auto layout के बारे में अगर आपने देखना है समझना है description में इसका link मिल जाएगा उपर आई की symbol पर भी क्लिक करेंगे तो भी आपको auto layout वाली वीडियो का link मिल जाएगा अब हम लोग चलते हैं brand के logos में यहां पर मान लेते हैं हमने logo दिखाने और उसे user में select करके आगे बढ़ना अगर ऐसा कुछ दिखाना है आप लिखेंगे logo और logo में आपको बहुत सारे list मिले वाली है बहुत longer list है आप food logo चाहिए आपको mall plaza logo apps के logo चाहिए अलग-अलग तरह क अगर आप इसको plug-in को explore करते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगे हर तरह का data मिलने वाला है अगर आप measurement kg mm cm इस तरह का कुछ डालना चाते हैं तो वह भी मिलेगा तो measurement के units है currencies है anything बहुत तरह की चीज़ें इस plugin को मैं क्यों लेके आया हूं क्योंकि इस plugin के अंदर community बनी हुआ है लोग अलग अलगता है कि plugins के अंदर भी अपना content डाल डालके अपने profiles के अंदर डाल रहे हैं और easily other people उसको use कर रहे हैं तो opportunity unlimited है इस वाले plugin के अंदर इसके लाब आपने plugins देखे होंगे जैसे UI faces है तो वहां से आपको सिर्फ faces मिलते हैं profile pictures के लिए लेकिन यहां description में आपको मिल जाएंगे इसके लाबा इस चैनल को देखते रहने के लिए आपने subscribe करना है bell के symbol पे आपने click करना है ताकि सभी notifications आपको मिलते रहे हैं thank you कर दो हैँ आपिन आपको मिलते हैं